दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं धर्मेंद्र आज आप लोगों को Rasayan Vigyan पढ़ाने जा रहा हूं। आज का विषय है हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना। हाइड्रोजन परमाणु का क्या लिखना है? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना है। किसमें लिखना है? एस पी डी एफ में लिखना है। एस पी डी एफ में लिखना है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एस पी डी एफ में लिखना। तो हमको समझना पड़ेगा एस पी डी एफ क्या है। तो हम जानते हैं कि एक परमाणु होता है, एक गोल सा होता है जिसके नाभिक होता है। नाभिक में क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। ये हम छोटी कक्षाओं में पढ़ें और हम जानते हैं, नहीं जानते तो आप यहाँ समझ लीजिए। एक परमाणु होता है, परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और उसकी बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं और अलग-अलग कक्षाओं में कुछ इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा में चक्कर लगाते हैं और कुछ दूसरी में, कुछ तीसरी में, कुछ चौथी में। जैसा परमाणु होता है वैसे इलेक्ट्रॉन उस ऊर्जा के कक्षाओं में चक्कर लगाते रहते हैं। तो इन कक्षाओं को एक कक्षा भी कहते हैं, इन कक्षाओं को ऊर्जा स्तर भी कहते हैं। इन कक्षाओं का नाम ऊर्जा स्तर भी कहा जाता है। तो हाइड्रोजन क्या है? सबसे छोटा परमाणु, सबसे पहला परमाणु है। तो हाइड्रोजन का पर हाइड्रोजन जो परमाणु होता है, ऐसे एक हाइड्रोजन परमाणु है, उसके नाभिक में एक प्रोटॉन होते हैं और जीरो क्या होता है? न्यूट्रॉन होता है। बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है। इसकी बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हमको एस पी डी एफ में लिखना है, जो कि बहुत सरल है। तो सरल कैसे है? पहली कक्षा है, पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं और तीसरी कक्षा में अट्ठारह और चौथी कक्षा में बत्तीस इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये बोरबरी के नियम के हिसाब से होता है, टू एन स्क्वायर के हिसाब से अधिकतम इलेक्ट्रॉन इतने रह सकते हैं। तो पहली कक्षा केवल एस कक्षा होती है, दूसरी एस और पी कक्षा होती है और तीसरी कक्षा एस पी डी होती है और चौथी एस पी डी एफ। ये चार कक्षाएं उप कक्षाएं होती हैं। यानी इसके पहली कक्षा में केवल एस कक्षा होती है, लेकिन दूसरी कक्षा में एस और पी दो उप कक्षाएं होती हैं। केवल इसमें एक उप कक्षा होती है, इसमें दो उपकक्षा, इसमें तीन उपकक्षाएं होती हैं। इसी तरह फोर में चार उपकक्षाएं होती हैं। हाइड्रोजन परमाणु क्या है? हाइड्रोजन परमाणु एक सिंपल परमाणु है, यानी इस पर केवल एक इलेक्ट्रॉन है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन, इसके परमाणु क्रमांक कितना है? वन, इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी वन है, तो ये बराबर वन हो गया। इसको हम एस पी डी एफ में लिखेंगे तो वन एस वन लिखेंगे। क्या लिखेंगे? वन एस वन। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन हो गया। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, इसको ब्रैकेट में करके भी लिखा जा सकता है। एस कक्षा में, तो एस कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, तो एक इलेक्ट्रॉन की दिशा, एक इलेक्ट्रॉन ऊपर की दिशा में होता है, एक नीचे की दिशा में। तो हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन हो गया। लेकिन क्या है, इसमें पी कक्षा नहीं है। इसका हम इस तरह से भी लिख सकते हैं वन एस वन और और पी क्या है, पी कक्षा है ही नहीं है। और मानो लिखना भी चाहे तो पी क्या होगा, जीरो, डी क्या होगा, जीरो, एफ क्या होगा, जीरो, यानी ये सब कक्षाएं है ही नहीं, जीरो लिख सकते हैं। तो इस तरह से हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गया वन एस वन।